हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज की recipe street style beef tawa chaap है तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। यहाँ पे मैंने एक के जी बीफ ले लिया है बोनलेस। इसको हम मीट मिलेट से अच्छे से मार लेंगे ताकि गोश्त हमारा अच्छे से टेंडर हो जाए। ऐसा करने से मसाला अंदर तक जाएगा। इस तरह से मैंने सारे चाप को मार कर रख लिया है। अब हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे। एक जार में मैंने दो टमाटर ले लिए हैं, इसके सीड्स निकाल लिए हैं। एक tablespoon ginger garlic paste डालेंगे और हरा धनिया ऐड कर लेंगे आधा कप। एक से दो हरी मिर्च डाल लें। अब इसमें एक टीस्पून काली मिर्च डाल के इसको हम ग्राइंड कर लेंगे बिना पानी के। देखिए मैंने पेस्ट को कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। अब मैं इसमें एक tablespoon tandoori red masala add करूँगी और थोड़ा सा नमक। फूड कलर ऑप्शनल है और आधा टीस्पून चाट मसाला डाल लेंगे। आप कोई भी तंदूरी मसाला यूज़ कर सकते हैं और अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। अब मैं इसको चाप में लगा लूँगी। इसको हाथों से अच्छे से लगा लें ताकि मसाला अच्छे से लग जाए। इस पॉइंट पे आप चाहो तो इसमें चारकोल का स्मोक भी दे सकते हैं, इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। इसमें मैंने ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं, बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही मज़ेदार बनती है। और इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देंगे हम। तवा अच्छे से गर्म हो गया है, अब मैं इसमें दो टीस्पून तेल ऐड कर लूँगी। अब चाप को एक एक करके डालते जाएंगे। इसको ओवर क्राउड नहीं करना है, इसको हाई फ्लेम पे तीन मिनट के लिए फ्राई करें पहले, बाद में इसकी फ्लेम थोड़ा मीडियम कर देंगे। तीन से चार मिनट के बाद इसको हम पलट लेंगे। हम इसे बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे, इसमें हम ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल डालेंगे तो इसका मसाला भी निकल जाएगा। इसको मैंने लोहे के तवे पे बनाया है ताकि ये Street Style लगे और इसका जायका भी वैसे ही आएगा। ये तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा हरा धनिया डालूंगी और गर्मा गर्म सर्व कर लूँगी। बहुत ही मज़ेदार street style juicy beef chaap बनकर तैयार हो गए हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर Subscribe ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।